दोस्तों फाइनली बॉलीवुड के दबंग खान की आने वाली अगली फिल्म के टाइटल का नाम ऑफिशियली अनाउंसमेंट किया जा चुका है एक ज़बरदस्त ग्लिम्स के माध्यम से। तो भाई कैसा है दबंग खान की आने वाली अगली फिल्म का ये ग्लिम्स और क्या होगा उनकी आने वाली अगली फिल्म का नाम, चलिए मैं आपको बताता हूँ इस छोटे से रिएक्शन के माध्यम से। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नरेंद्र और मैं आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे चैनल यानी कि VIRAL NEWS JUNCTION में। तो दोस्तों ये बात तो आप लोग जानती हो कि इस वक्त बॉलीवुड के सदी के रियल मेगा स्टार यानी कि दबंग खान सलमान खान अपनी आने वाली अगली फिल्म को लेकर काफ़ी चर्चाओं में है, जो कि इसी साल के अंत अंत में सिनेमा घरों में रिलीज़ होगी। यानी कि भैया उनकी आने वाली अगली फिल्म को लेकर ये जानकारी ऑलरेडी हम लोगों ने आपको दी है कि भैया दबंग खान की आने वाली जो फिल्म है वो साल के आखिरी दिन यानी कि 31 दिसंबर को सिनेमा घरों में रिलीज़ होने वाली है। और भाई इस फिल्म को लेकर पहले ये जानकारी हम लोगों के सामने आई थी कि भैया दबंग खान की आने वाली इस फिल्म का नाम होगा कभी ईद कभी दीपावली। यानी कि भैया ये नाम काफ़ी दिनों तक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ट्रेंड करता रहा। फिर उसके बाद अचानक ही दबंग खान की आने वाली इस फिल्म को लेकर ये जानकारी हम लोगों के सामने आई कि भैया नहीं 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 नहीं, अब ये नाम नहीं होगा दबंग खान की आने वाली अगली फिल्म का, बल्कि उनकी आने वाली अगली फिल्म का नाम होगा भाईजान। फिर ये नाम लोगों के सामने काफ़ी ट्रेंड किया। फिर उसके बाद हाल फिलहाल में ही इस फिल्म को लेकर एक जानकारी हम लोगों के सामने आई थी कि भैया नहीं, ये नाम भी इस फिल्म का नहीं होगा। और भाई इस बात की जानकारी खुद बॉलीवुड के दबंग खान यानी कि सलमान खान ने कर दी कि भैया उनकी आने वाली अगली फिल्म का नाम होगा Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. और इस बात की जानकारी तो मैंने आपको पहले ही दे दी थी। और भैया फाइनली कल इस फिल्म का एक ग्लिम्स जारी करके ये बात ऑफिशियली सबको बता दी गई कि भाई जो नाम सलमान खान ने सबको बताया है वही नाम इस फिल्म का होने वाला है, यानी कि Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. यानी कि कल जो ग्लिम्स हम लोग के सामने आया उसी के माध्यम से ये जानकारी ऑफिशियली दी गई है। तो भाई ये तो बात हो गई इस फिल्म के टाइटल की। अब चलिए हम लोग बात करते हैं भैया इस फिल्म के इस ग्लिम्स की। तो भाई इस ग्लिम्स को देखने के बाद मैं ये बात आप लोगों को बहुत ही ईमानदारी से कहना चाहूँगा कि भैया जो ग्लिम्स कल इस फिल्म की टीम की तरफ से जारी किया गया, ये ग्लिम्स भैया सलमान खान के डाई हार्ट फैंस, उनके जो मतलब कहते हैं ना कि भैया उनके ऊपर जान छिड़कने वाले जो फैंस हैं ना, उनको काफ़ी पसंद आएगा कि भाई क्या चल रहा मेरा भाई, क्या बाल उड़ रहा मेरा भाई, भाई ने क्या चश्मा लगाया बेड़ो, भाई ने क्या जैकेट पहना भाई, भाई का स्वैग बाइक पे बैठ के मज़ा आ रहा मेरा भाई, डेजर्ट में चल रहा मेरा भाई, मज़ा आ रहा मेरा भाई, भाई का ब्रेसलेट मेरा भाई। बस ग्लिम्स में यही नज़र आया मेरे भाई। और ये मतलब स्वैग जो लोगों को पसंद है ना सलमान खान का, उन्हीं को ये ग्लिम्स अच्छा लगने वाला है। बहुत ईमानदारी से मैं ये बात कहना चाहूँगा। ये फिल्म सिनेमा घरों में आने वाली है और मैं तो उम्मीद कर रहा था कि इस फिल्म से जुड़े हुए कुछ अच्छे अच्छे विजुअल दिखाए जाते, कुछ फुटेज दिखाए जाते, फिल्म का थोड़ा सा हिंट दिया जाता, तो नो डाउट इसका जो बज़ होता है इस फिल्म का वो स्ट्रांग बनता है। लेकिन भैया सलमान खान डेजर्ट में बाइक चला रहे हैं, फिर उसके बाद वो डेजर्ट में पैदल चल रहे हैं, उसके बाद में वो यूँ कर रहे हैं, यूँ कर रहे हैं, बाल उड़ रहे हैं, बाल इधर आ रहा है उधर जा रहा है, और उसके बाद में आ, Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, किसी का भाई किसी की जान। एक टाइम था कि दबंग खान ऐसे ग्लिम्स दिखाकर अपने चाहने वालों को रिझा लेते थे कि देखो भाई मेरा स्वैग इस फिल्म में ऐसा दिखेगा। लेकिन अब ऑडियंस जो है ना वो फिल्म से जुड़ा हुआ थोड़ा सा अपडेट देखना चाहती है कि भैया इस फिल्म में हमें आखिर में देखने को क्या मिलेगा। अगर इस फिल्म में हम देखने जाएंगे तो भैया हमें केवल सलमान खान ही तो नहीं मिलेगा, भैया इसमें कोई कहानी भी हो, इस फिल्म का मेकिंग भी ज़बरदस्त लेवल पर हुआ हो। ऑडियंस ये खोज रही है और इन दिनों उन्हीं फिल्मों को ऑडियंस का सपोर्ट मिल रहा है जिनको भैया उस फिल्म में कुछ ऐसा पॉइंट देखने को मिल रहा है, कुछ ऐसा हुक पॉइंट देखने को मिल रहा है जिससे उनके अंदर से ये आवाज़ उठ रही है कि नहीं भाई इस फिल्म को ज़रूर देखने जाएंगे। तो भाई वो हुक पॉइंट में ये बात आप लोगों को बहुत ईमानदारी से कहना चाहूँगा कि इस ग्लिम्स के माध्यम से तो मुझे देखने को नहीं मिला है। और थोड़ा सोचना चाहिए बॉलीवुड के मेकरों को कि भैया साउथ के मेकर किस तरह से अपनी फिल्मों की घोषणा करते हैं, किस तरह से वो अपनी आने वाली फिल्मों की जानकारियाँ लोगों को देते हैं। भैया कल ही एक कन्नड़ा फिल्म इंडस्ट्री की आने वाली फिल्म के ट्रेलर को जारी किया गया जिसका नाम कंटारा है। उसका ग्लिम्स आज से एक साल पहले ही जारी किया गया था और वो ग्लिम्स इतना ज़बरदस्त था, इतना लाजवाब था कि उसी वक्त से ही उस फिल्म को लेकर बज़ बन चुका था। तो भाई ये इस तरह के ग्लिम्स से ऑडियंस अब नहीं खींचने वाली है। वो टाइम अलग था कि जब सलमान खान का चेहरा देखकर ही ऑडियंस सिनेमाघर तक पहुंच जाती थी कि भैया ये फिल्म सलमान खान की फिल्म है, ये फिल्म आमिर खान की फिल्म है, ये शाहरुख खान की फिल्म है, ये अक्षय कुमार की फिल्म है, ये अजय देवगन की फिल्म है, बस नाम से ही फिल्में चलती थी। लेकिन अब ऑडियंस बोलती है कि भैया कंटेंट कहाँ है, कहानी क्या है, स्टोरी लाइन क्या है, फिल्म में हमें देखने को क्या मिलेगा, ये सवाल ऑडियंस पूछती है। और ये सारे सवाल जो हैं नदारत हैं। इन सभी सवालों के जो जवाब है ना वो इस ग्लिम्स से नदारत हैं। तो मुझे ऐसा नहीं फीलिंग हो रहा है कि भैया ये ग्लिम्स लोगों को पसंद आएगा। और मुझे अभी तक लगता है कि 19 घंटे हो चुके हैं इस ग्लिम्स को जारी किए हुए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे। और भाई ये सलमान खान की आने वाली फिल्म का ग्लिम्स है और उसको अभी तक व्यूज़ कितने मिले हैं, तो ये व्यूज़ ही आपको बताएंगे कि भैया ये जो ग्लिम्स आया है ये लोगों को पसंद नहीं आया है। यानी कि अभी तक मैंने देखा था 1.9 मिलियन लोगों ने ही इस ग्लिम्स को देखा है, जो कि ये अचंभित करने वाली बात है। तो दोस्तों मेरी बात शायद कुछ लोगों को बुरी लगे कि मैंने ये बात कही कि भैया ये ग्लिम्स लोगों को पसंद नहीं आ रहा, लेकिन भाई डाई हार्ट फैन जो है सलमान खान के वो तो यही बात मुझसे कहेंगे कि देखो फिर से आ गया नेगेटिविटी फैलाने। लेकिन भैया सच्चाई यही है कि बॉलीवुड के मेकरों को अब टीजर काटना भी सीखना पड़ेगा कि भैया टीजर ग्लिम्स किस तरह से लोगों के सामने रखना चाहिए जिससे लोगों के बीच में एक्साइटमेंट पैदा हो, जो कि भैया इन दिनों साउथ के मेकर बहुत ही अच्छी तरीके से कर रहे हैं। वैसे आप अपने कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा कि आपको सलमान खान की आने वाली इस फिल्म का नाम कैसा लगा, जो कि रखा गया है Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, और क्या आपको वाकई में ये ग्लिम्स अच्छा लगा, और जो बात मैंने इस ग्लिम्स को लेकर आप लोगों को बताई उस बात में आपको सच्चाई नजर आ रही है, अपने कमेंट के माध्यम से हमें जरूर बताइएगा। तो बॉलीवुड से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल यानी कि VIRAL NEWS JUNCTION को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हमारे अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाइएगा।